आज हम आपको एक ऐसे जानवर के बारे में रोचक जानकारी बताने जा रहे हैं जिसको आपने अपने घर में जरूर देखा होगा जिसकी कभी लक्षमी के रूप में पुजा की जाती है तो कभी उसके रास्ते काट जाने से रास्ता बदल लेना ही उचित समझा जाता है जी ह आप बिल्कुल सही सोच रहे हैं आज हम बात करेंगे बिल्ली के बारे में जिसे इंगलीज में cat के नाम से भी जाना जाता है ये जीव अक्सर हमें आज पास दिखाई दे जाती है लगबग हजारों वरसों से ये मनुस्य की साथी रही है जहां इनसान होते हैं वहां बिल्लिया होती ही है इसे एक सामाजिक जानवर भी कहा जा सकता है यदि दुनिया के सबसे लोग प्रिये पालतू जानवर की बात की जाए तो बिल्ली का नाम सबसे पहले आता है विकासिल देशों की तुलना में विक्षित देशों में बिल्लिया पालने कारिवाज अधिक है अंग्रेजी वासा में इन पालतू बिल्लियों को फुसी कैट भी कहा जाता है बिल्लियों के बारे में कई ऐसी बाते हैं जो बेहद रोचक हैं जो मान्चक हैं लेकिन अधिकांस लोग उनसे अनविक हैं तो आईए आज इस वीडियो में जानते हैं बिल्ली के बारे में बहुत ही रोचक और अजबुतत थे बिल्ली विश्व में पालतू जानवरों में से सबसे जादा पाली जाने वाली जानवर है सामनेत है बिल्लियों का जीवनकाल 12-15 वर्स तक का होता है घर में पाली जाने वाली बिल्लियों का जीवनकाल दूसरी बिल्लियों की तुलना में जादा होता है बिल्ली की दाई औ 90% तक बाग के DNA से मेल खाता है बिल्ली पूरे दिन में लगबग 16 गंटे सोती है इस तरह ये अपने दिन का दो तिहाई इस्सा और 70% जिन्दगी सोने में विदा देती है बिल्लियों के जादा सोने का एक कारण ये है कि वे सोते समय ग्रोथ होर्मोन्स रिलीज करती है बिल्ल पलक एक छोटा गुलाबी और सफेद तिरकॉन होता है जो उसकी आखों के कोनों में देखा जा सकता है दूर की दरश्टी के तुलना में बिल्ली निकट की दरश्टी अधिक तेज होती है रातरी की दरश्टी भी उसकी तेज हो रती है बिल्ली सभी रंगों को ठीक से नही इन्सानों की तुलना में 14 गुना तेज होता है। बिल्ली के पिछे के पैरों में 4 पंजे होते हैं जबकि आगे के पैरों में 5 होते हैं। बिल्ली को सिरफ पंजों पर ही पसीना आता है, उसके सरीर के अन्य भागों में पसीना नहीं आता। जहां इंसानों का दिल एक मिनिट में बहतर बार धड़कता है वहीं दिल्ली का दिल एक मिनिट में 110 से 140 बार तक धड़क जाता है एक वैस्ट बिल्ली के 30 दात होते हैं बिल्लियों के दोनों कानों में 32 मासपेशिया होती हैं जो उनके बाहरी कानों को कंट्रोल करती हैं जबकि इंसानों के कानों में केवल 6 मासपेशिया होती हैं। कानों की लचिली मासपेशियों के कारण ही बिल्ली अपने कानों को 180 डिगरी तक घुमा सकती है। बिल्ली अपने दोनों कानों को एक साथ अलग-अलग दिसा में हिला सकती है। बिल्ली का शरीर बहुत ही लचिला होता है, 65 मिटर की उचाही से गिर जाने पर भी इन्हें चोट नहीं लगती है, ये कई घटनाओं में साबित भी हो चुका है, बिल्ली की रीड की हड़ी में 53 जोड होते हैं, जो उसकी पीट को कापी लचिला बना देते हैं, इंसानों की र सुनने की सकती बहुत ही तिरू होती है, वह 64 किलो हर्ट तक की आवाज सुन सकती है, जबकि इन्सान 20 किलो हर्ट तक की आवाज सुन सकता है, बिल्ली की पूच में उसके शरीर की कुल हडियों का 10% हिस्सा होता है, बिल्लियां अपना भोजन चबाती नहीं हैं, बलकि बिना चबाय निगल जाती हैं और उसे पचा भी लेती हैं जिस तरह मनुस्य के फिंगर प्रिंट्स युनीक होते हैं ठीक उसी तरह ही बिल्यों के नोज के प्रिंट भी युनीक होते हैं बिल्ली 30 मिल परती घंटे के रफतार से दोड़ सकती है, बिल्ली में अल्टरासोनिक साउंड सुनने की भी समता होती है, बिल्लियों में कमपन भाप लेने की समता होती है, ये भुखम को लगबग 10 मिनट पूरवी भाप लेती है, बिल्ली म्याओं का इस्तेमाल इनसानों से समवाद करने के लिए करती ह वे कभी भी दूसरी बिली से म्याओं का संभाद नहीं करती हैं मादा बिलियां अपना दाया पंजा जादा चलाती है जब किनर बिलियां अपना बाया पंजा जादा चलाती है बिली अपनी उचाई से साथ गुना तक उच्छी चलांग लगा सकती है बिल्लियां सो तरह की आवाजे निकाल सकती है वहीं कुते मातर दस तरह की ही आवाजे निकाल पाते है बिल्ली धर्ती पर एक मातर स्तंधारी है जो मिठे का सवाद नहीं ले पाती बिल्लियों के लिए अद्रक, लैसून, प्याज, कच्चे आलू, टमाटर और चोकलेट जहर के समान है एक कोट को त्यार करने में लगबग 24 बिल्लियों की खाल लग जाती है एसिया में इनसान परती वर्स लगबग 40 लाख बिल्लियों को मार कर खा जाते है अपने सिकार का पिछा करते समय या दोड़ते समय बिल्लियों कभी भी अपना सीर नहीं हिलाती है ये अपना सीर एक लेवर पर रख कर दोड़ती है जबकि इनसान और कुटे अपना सीर हिलाते हुए दोड़ते है बिल्लियां स्वयम को साप सुथरा रखना पसंद करती है और इसके लिए ये रोजाना काफी समय भी देती है ये जीब दवारा अपने सरीर को चाट कर साप क्या करती है बिल्ली समुदर का पानी भी भी सकती है क्योंकि इसकी किड्नी समुदरी पानी को भी रिहाइड्रेट कर सकती है बिल्ली का मुत्तर हंदेरे में भी चमकता है अब तक पाई गई सबसे बड़ी बिल्ली की उचाई 48.5 इंच थी जिसका नाम स्टिवे था एक बार स्कोटलेंड की परसिद डिस्टलरी में टोसर नामक बिल्ली को चुहों के सिकार के लिए रखा गया उसने अपने जीवनकाल में लगबग 28899 चुहों का सिकार किया जो की एक वर्ल्ड रिकोर्ड है इस वर्ल्ड रिकोर्ड के लिए टोसर का नाम गिनीच वुकोफ वर्ल्ड रिकोर्ड में दर्ज है लेकिन आश्च्रिय की बात ये भी है कि इसी काम के लिए एक वर्ली भी रखी गई थी जिसका नाम अंबर था और वो अपने जीवनकाल में एक भी चुह नहीं पकड़ पाई अलासका सहर तल कीतना में स्टब्स नाम की एक बिल्ली 15 वर्स तक मेयर कर पद पर न्युक्त रही 1963 में फिलकेट नामक एक फ्रांसिसी बिल्ली अंत्रिक्स में जाने वाली पहली बिल्ली थी अमेरिका के पूरव राष्टपती बिल क्लिंटन की बिल्ली स्टोक्स मीडिया की भूत ही दुलारी थी उसे राष्टपती बिल क्लिंटन से भी जादा पत्तर भेजे जाते थे C.I.A. 12.60 के दसक में बिल्लीों को जासुस के तोर पर भी इस्तिमाल किया जाता था इस काम में बिल्लीों पर लगबग 20 मिलियन डालर खर्च किया गया था उनसे सोवियत संग में जासुस ही कराई जाती थी पहली जासुस बिल्ली एक टैक्सी के नीचे दब कर मर गई थी यूटूब पर सबसे पुराना बिल्ली का वीडियो 1894 में फिल्माया गया वीडियो है सर्प्राइजड की टीम बिल्ली का सबसे ज़्यादा लोगपिरिये वीडियो है जिसे यूटूब पर 65 मिलियन बार देखा जा चुका है दुनिया की सबसे छोटी बिल्ली टिंकर टोई नाम की बिल्ली थी इसकी लंबाई महज 7 सेंटीमिटर थी औस्ट्रेलिया एक ऐसा देश है जहां 90 परतिसत गरों में बिल्ली पाली जाती है 1995 में देनमार्क में एक हरे रंग की बिल्ली ने जनम लिया था ऐसा कहा जाता है कि पानी में 30 धिक ओपर की मातरा इसका खान थी मादा बिल्ली चार माँ की होने के बाद गर्वती हो सकती है मादा बिल्ली एक साथ एक से लेकर नो बच्चों तक का जनम दे सकती है अब तक बिल्ली दवारा एक ही बार में सबसे जादा पैदा किये गए बच्चों की संक्या 19 है इन में से मातर 15 ही जीवत बच पाये थे एक साथ जन में बिल्ली के बच्चों की पिता अलग-अलग हो सकते हैं जब कुटे अपनी पूछ हिलाते हैं तो वे एक तरह से अपनी खुशी वेक्त करते हैं लेकिन बिल्ली के साथ ऐसा नहीं है यदी वे आपको देखकर अपनी पूछ हिला रही है तो इसका मतलब है कि वो आपको अपना गुशा दिखा रही है बिल्ली की मुच्चे उनके मूट को दरसाती हैं यदी वे ड्रई हुई है तो अपनी मुच्चे पीछे कर लेगी यदि वे अक्रामक मूड में है तो वह अपने मुझें आगे कर लेगी जब बिल्ली अपने पूछ किसी दूसरी बिल्ली कुत्ते या इंसानों पर लपेटती है तो यह दोस्ते का संकेत है बिल्ली उंट और जिराफ की तरह ही चलती है वह पहले अपने दोनों दाएं पर आगे बढ़ाती है बाद में बाएं पर इसके अलावा धर्ती पर कोई भी दूसरा जानवर इस तरह से नहीं चलता है सोध के अनुसार बिल्ली पालने से हार्ट अटेक और स्टोक का खत्रा एक तिहाई कम हो जाता है बिल्ली अपने मुच्छों का इस्तेमाल यह जानने के लिए भी करती है कि कोई छेद या रास्ता कितना चोड़ा है और वह उसमें से निकल पाएगी या नहीं दुनिया में सबसे ज़्यादा बिल्लिया उतरी अमरेका में पाली जाती है यहां 63 मिलियन कुत्तों के मुगावले 73 मिलिया पाली जाती है बिल्लियों में अपने घर का रास्ता ढूंद लेने की समता भी होती है इसे पेस्ची ट्रेवलिंग कहते हैं कई विशेसकों का मानना है कि बिल्लियों के दिमाग में मैगनेटाइज शेल्स होते हैं जो कमपास की तरह ही कारिय करते हैं और उन्हें दिसाओं का बोध कराते हैं आसा है वीडियो में दी गई जानकरी आपको पसंद आई होगी ऐसे ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए धन्यवाद